मॉर्निंग दोस्तों, आप लोग का मेरे चैनल में स्वागत है। आप नई नए हैं तो सब्सक्राइब करना बनता है। दोस्तों आज बना रहे ने जा रहे हैं उजला वाला तिल का बर्फ़ी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। पैन गरम हो चुका है। मैंने क्या किया कि एक चम्मच शुद्ध घी डाल दिया। आप कोई भी घी का इस्तेमाल कर सकते हो। तो मैंने बड़ा वाला कप से उजला तिल लिया है। तिल को गरम घी में डालकर भूनेंगे। गैस का फ्लेम का कम करके भूनेंगे। आज मैंने तिल का बर्फ़ी बनाया है। खाने में एकदम सॉफ्ट लगेगा। तिल ठंडा के दिनों में खाया जाता है। बॉडी, पूरे बॉडी को गर्म रखता है। तिल को लड्डू भी बनता है और तिलकुट भी बनता है। तिलकुट खाने में बहुत अच्छा लगता है। मैंने क्या किया कि तिल को मिक्सी जार में पीस लिया। आप ऐसे भी बर्फ़ी बना सकते हैं। मैं मैं क्या करते हैं कि तिल को भूज लेती हूँ। एक चम्मच रोज़ खाती हूँ, मेरा बॉडी गर्म रहता है। दोस्तों तिल के भून कर खाइए, आप बहुत अच्छा लगता है। देखिए दोस्तों, पतला पिसाया नहीं है, दरदरा पिसाया है। पतला नहीं पीसना है, दरदरे पीसना है। उसी पैन में एक चम्मच घी डालूँगी। घी को चारों तरफ फैला दीजिए। घी पिघल गया है। पैन में 1 कप गुड़ डालूँगी। तिल और गुड़ दोनों बराबर लिए हैं। गुड़ को धीमी आंच पर चाशनी बनाएंगे। गुड़ धीरे धीरे पिघल रहा है। बर्फ़ी में आप चीनी भी, भी डाल सकते हैं। चीनी से ज़्यादा गुड़ वाला अच्छा लगता है। चाशनी में उबाल आ रहा है। अब एक चम्मच हम घी डालेंगे। आप चाहे तो ऑयल भी डाल सकते हैं। दोस्तों चाशनी बन गई है। अब एक चम्मच इलायची पाउडर डालूंगी। दोस्तों बर्फ़ी मकर संक्रांति में ज़रूर बनाइए और खाइए, बहुत अच्छे लगेंगे। गुड़ को चाशनी नहीं बनाना है। गुड़ में हल्का उबाल आ जाए तो आप जो दरदरा पिसा हुआ तिल है उसको डालकर मिक्स कर दें और गैस को मीडियम करके मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद एक दो चम्मच Milk Powder डालकर मिलाएं ताकि अच्छी तरह मिक्स हो जाए। तिल में मिक्स पाउडर डालने से और स्वादिष्ट बन जाते हैं।
मैंने क्या किया कि प्लेट में थोड़ा सा घी डाल दिया, घी चारों तरफ लपेट दिए। आप थाली में भी ले सकते हैं, आपको पास कोई बर्तन होगा उसी में आप बर्फ़ी बना सकते हैं। तिल को चारों तरफ फैलाकर थपथपाइए को अच्छे से बराबर हो जाए। तो बर्फ़ी तैयार हो गई है, आप चाकू से काट सकते हैं। आप लोग जैसा बर्फ़ी के आकार से काट सकते हैं, कोई साइज में भी काट सकते हैं, चाहे छोटे बड़े भी जैसा भी हो वैसा भी काट सकते हैं। दोस्तों बर्फ़ी रेडी हो गई है। दोस्तों आप लोग मकर संक्रांति में बनाकर खाइए और बच्चों को भी खिलाइए। दोस्तों मेरा रेसिपी कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए, जवाब देने के लिए तैयार हूँ। थैंक यू, धन्यवाद।